नमस्कार, NAGPUR HULCHUL में आप सभी का स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं NAGPUR की विविध हलचल पर।
पिछले 10 महीनों से किसान अपने अधिकारों की मांग को लेकर दिल्ली दरबार में धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। तीन किसान विरोधी कानूनों को रद्द करने की मांग को लेकर किए जा रहे आंदोलन के दौरान 600 किसानों की जान चली गई, किंतु केंद्र की भाजपा सरकार का दिल नहीं पसीजा। इस कारण अब भाजपा को ग्रामीण क्षेत्रों में किसानों के नाम पर जिला परिषद चुनाव में वोट मांगने का कोई नैतिक अधिकार नहीं है। ये बात राज्य के पशुपालन, डेयरी विकास, खेल और युवा कल्याण मंत्री सुनील केदार ने जिला परिषद के चुनाव प्रचार सभा में कही। उन्होंने NAGPUR जिला परिषद और पंचायत समिति उपचुनाव के संदर्भ में कुही तालुका में भटरा, अडम, कुजबा, राजोला, सालवा तथा मौदा तहसील के पलसाड़, वडोदा, भुगांव, बीड़गांव आदि में चुनाव प्रचार किया। चुनाव प्रचार बैठकों को संबोधित करते हुए केदार ने कहा कि भाजपा सरकार ने आज तक देश में किसानों के लिए किसी भी योजना की घोषणा नहीं की है और आज वह जिला परिषद चुनाव में वोट मांग रही है। केदार ने जनता से आगामी चुनाव में कांग्रेस को वोट देने की अपील की ताकि किसान विरोधी भाजपा को बाहर किया जा सके। NAGPUR के सीताबर्डी परिसर स्थित ग्लोकल मॉल में शहर के पहले लैक्टेशन क्यूबिट का उद्घाटन महापौर दयाशंकर तिवारी और महिला एवं बाल कल्याण समिति सभापति दिव्या धुर्डे ने किया। इस अवसर पर स्मार्ट सिटी की मुख्य कार्यकारी अधिकारी भुवनेश्वरी एस भी उपस्थित थी। पिंक कैबिन की स्थापना महापौर की अवधारणा और महिला एवं बाल कल्याण समिति और स्मार्ट सिटी पहल के तहत किए गए प्रयासों से की गई। लैक्टेशन क्यूबिट पिंक कैबिन नामक इस विशेष केंद्र के लिए ग्लोकल मॉल द्वारा जगह प्रदान की गई थी। महापौर ने कहा कि बाजार में महिलाओं के लिए ऐसी ही व्यवस्था की जरूरत है। महिलाएं हर क्षेत्र में अपना नाम रोशन कर रही है, लेकिन उनके लिए सुविधाएं कम हैं। मनपा और NAGPUR smart and sustainable city development corporation limited की पहल से गांधीबाग उद्यान में भी पिंक कैबिन की व्यवस्था की जाएगी। उन्होंने स्मार्ट सिटी को सभी जोनों में ऐसी सुविधा प्रदान करने की पहल करने का सुझाव दिया। उन्होंने कहा कि स्मार्ट सिटी सभी मॉल में पिंक कैबिन प्रदान करने के उद्देश्य से विकास नियमों में संशोधन करने के लिए मनपा को प्रस्ताव दे। यह प्रस्ताव राज्य सरकार को भेजा जाएगा। लॉयंस क्लब ऑफ NAGPUR की ओर से वर्ल्ड सर्विस वीक के दौरान 5 से 15 साल तक के बच्चों के लिए चित्रकला स्पर्धा आयोजित की गई। इस चित्रकला स्पर्धा में बच्चों ने बढ़ चढ़कर भाग लिया। प्रतियोगिता का शुभारंभ क्लब अध्यक्ष उमेश महतो के हाथों किया गया। स्पर्धा सुबह 9 बजे शुरू हुई। बच्चों को 1 घंटे का समय दिया गया, जिसमें उन्होंने अपनी कल्पना शक्ति से विश्व शांति इस विषय पर चित्र निकाले। ये स्पर्धा 3 भागों में बांट दी गई थी। प्रथम 5 से 7 वर्ष, द्वितीय 8 से 11 वर्ष एवं तृतीय 12 से 15 वर्ष ऐसी श्रेणियां रखी गई थी। कार्यक्रम के प्रोजेक्ट डायरेक्टर किशोर भैया, दिव्या जुमानी, ज्योति गुप्ता ने बच्चों के लिए बहुत अच्छी व्यवस्था की थी। क्लब की ओर से सभी बच्चों को आकर्षक गिफ्ट प्रदान किए गए। कार्यक्रम के समापन के अवसर पर महापौर दयाशंकर तिवारी के हाथों बच्चों को पुरस्कार दिए गए। विधायक गिरीश व्यास विशेष अतिथि के रूप में उपस्थित थे। पाँच से आठ वर्ष की कैटेगरी में प्रथम पुरस्कार सनाया गुप्ता, द्वितीय पुरस्कार विनीत पुनियानी को दिया गया। नौ से बारह वर्ष की कैटेगरी में प्रथम पुरस्कार आहना गुप्ता को प्रदान किया गया। केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने कहा कि स्वस्थ भारत के लिए स्वास्थ्य मानक और अनुशासन जरूरी है। वे मुंबई में एक समाचार चैनल के बनेगा स्वच्छ भारत कार्यक्रम में बोल रहे थे। इस मौके पर bollywood के मशहूर और दिग्गज अभिनेता अमिताभ बच्चन भी मौजूद थे। उन्होंने केंद्रीय मंत्री गडकरी से बातचीत की। इस दौरान गडकरी ने कहा कि स्वस्थ भारत बनाना हो तो सबसे पहले प्रदूषण नियंत्रण की जरूरत है। इसके लिए पेट्रोल की खपत को 20 फीसदी और डीजल की खपत को 25 फीसदी तक कम करना आवश्यक है। स्वदेशी जैव ईंधन के उपयोग में वृद्धि करना चाहिए। निजी जीवन में अनुशासन, औषधियों के सेवन से रहित जीवन जीने के लिए स्वास्थ्य मानकों में बदलाव लाना जरूरी है। इसके लिए छोटे बच्चों से लेकर सभी में जागरूकता होनी चाहिए। भारतीय जनता पार्टी अल्पसंख्यक मोर्चा की प्रदेश इकाई की ओर से गांधी जयंती पर स्वच्छता अभियान चलाया गया। प्रदेश सचिव असलम खान के नेतृत्व में मीठा नीम दरगाह चौक परिसर में पदाधिकारियों ने रास्ते की सफाई की। फरहा वसीम, सना खान, लीडर सरफराज, मोहम्मद राशिद आदि ने सफाई अभियान में हिस्सा लिया। उसी तरह भारतीय जनता पार्टी अल्पसंख्यक मोर्चा दक्षिण NAGPUR ने भी सफाई अभियान चलाया। भाजपा अल्पसंख्यक मोर्चा NAGPUR महानगर महामंत्री छोटे साहब खान, दक्षिण अल्प मोर्चा अध्यक्ष शफी रिजवी, वरिष्ठ भाजपा पदाधिकारी बाबा सैफुद्दीन भाई, बूथ प्रमुख सबनम शेख, यास्मीन सैयद आदि सहभागी हुए। इस अभियान से जुड़े पदाधिकारियों को प्राइम ह्यूमन राइट फाउंडेशन की ओर से शेख फारूक के हाथों सम्मानित किया गया, जिनमें राशिद काजी, कामिल अंसारी, असलम खान, मोहम्मद इरशाद हुसैन, शेख फिरोज आदि शामिल है। NAGPUR smart and sustainable city व NAGPUR महानगर पालिका की ओर से आयोजित आज़ादी के अमृत महोत्सव कार्यक्रम के अंतिम दिन रविवार को बीडीपेट स्थित त्रिकोणी पार्क के प्राकृतिक संसाधन नक्शे का विमोचन महापौर दयाशंकर तिवारी ने किया। उद्यान में प्रत्येक पेड़ की जानकारी देने वाले फलक लगाए गए हैं। यह मैप स्मार्ट सिटी और इकली साउथ एशिया के सहयोग से तैयार किया गया है।
इस मौके पर महापौर दयाशंकर तिवारी ने कहा कि NAGPUR स्मार्ट सिटी की ओर से वृक्षों के समक्ष फलक लगाकर नागरिकों को वृक्षों की वैज्ञानिक जानकारी दी जा रही है। प्राकृतिक संसाधनों की जानकारी देने के लिए मानचित्र बनाए जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि नक्शे की योजना बनाते समय भविष्य में एक बड़ा फायदा होने वाला है। आज मानव भविष्य की जरूरतों को पूरा करने के लिए प्रकृति से दूर जा रहा है, जबकि मानव को प्रकृति के करीब आने की जरूरत है। इसके लिए मनपा की ओर से 75 ऑक्सीजन जोन तैयार किए जा रहे हैं। मंच पर महिला एवं बाल विकास समिति की सभापति दिव्या धुर्डे, नेहरू नगर जोन के सभापति स्नेहल बिहारे, धरमपेठ जोन के अध्यक्ष सुनील हिरणवार आदि मौजूद रहे। विदर्भ के 13 लाख व्यापारियों की शीर्ष व अग्रणी संस्था नाग विदर्भ चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने आज़ादी के अमृत महोत्सव वर्ष के उपलक्ष्य में NAGPUR महानगर पालिका एवं नगर सेवक निशांत गांधी के संयुक्त तत्वावधान में रविवार का चैम्बर परिसर में निशुल्क स्वास्थ्य जांच शिविर का आयोजन किया गया। NAGPUR नगर के प्रथम नागरिक महापौर दयाशंकर तिवारी, चैम्बर के अध्यक्ष अश्विन मेहाडिया, विधायक गिरीश व्यास, चैम्बर के आईपीपी हेमंत गांधी एवं नगर सेवक निशांत गांधी की उपस्थिति में दीप प्रज्वलित कर स्वास्थ्य शिविर का शुभारंभ किया। इस अवसर पर महापौर दयाशंकर तिवारी ने महानगर पालिका द्वारा जारी स्वास्थ्य सुविधाओं की जानकारी देते हुए इसका लाभ उठाने का आह्वान किया। इस कार्यक्रम में मुख्य रूप से पूर्व महापौर संदीप जोशी, नगर सेवक सुनील अग्रवाल, सुनील हिरनवार, संजय बंगाले, श्रीमती उज्ज्वला शर्मा, राम अवतार तोतला, संजय के अग्रवाल, सचिन पुनियानी, उमेश पटेल, संतोष काबरा, महेश कुकरेजा, कृष्णा पांडे, अशोक मुंदड़ा प्रमुख रूप से उपस्थित थे। इस शिविर में मरियम नगर के करीब 300 नागरिकों ने अपने स्वास्थ्य की जांच कराकर निशुल्क दवाइयों का लाभ लिया। इस कार्यक्रम के संयोजक नगर सेवक निशांत गांधी थे। इसे सफल बनाने में छात्र जागृति के कार्यकर्ताओं के साथ कृष्णा पांडे ने पूर्ण सहयोग दिया। गांधी जयंती के उपलक्ष्य में आज़ादी का अमृत महोत्सव के अंतर्गत दक्षिण मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र NAGPUR, संस्कृति मंत्रालय, भारत सरकार द्वारा 2 एवं 3 अक्टूबर को दोपहर 2 बजे ऑनलाइन ड्रामा फेस्टिवल का आयोजन किया गया था। इस 2 दिवसीय कार्यक्रम का प्रसारण दक्षिण मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र NAGPUR के यूट्यूब पर लाइव किया गया। इन कार्यक्रम का पाँच सौ नवासी से अधिक दर्शकों ने आनंद लिया। 2 अक्टूबर को दोपहर 2 बजे जगदम्बा नाटक का प्रसारण किया गया। ये नाटक कस्तूरबा गांधी के जीवन पर आधारित था। इस नाटक का लेखन रामदास भटकल एवं निर्माण सना पंडित द्वारा किया गया। नाटक का निर्देशन रूपाली कोंडेवार मोरे और रुशाली देशपांडे द्वारा किया गया। नाटक में प्रमुख कलाकार श्रीमती श्वेता शुक्ला शिलगांवकर और विनय मोडक थे।
श्रीमती श्वेता शुक्ला शिलगांवकर कस्तूरबा गांधी की प्रमुख भूमिका में नजर आई। तीन अक्टूबर को दोपहर दो बजे जालियांवाला बाग नाटक का प्रसारण किया गया। इस नाटक की प्रस्तुति संजय भाकरे फाउंडेशन द्वारा की गई। इस नाटक का लेखन अमेय जाधव एवं निर्देशक संजय भाकरे द्वारा किया गया। इस नाटक की प्रस्तुति में जालियांवाला बाग हत्याकांड की घटना को प्रस्तुत किया गया। दर्शकों ने इन नाटकों और कलाकारों की सराहना की। कैंसर के क्षेत्र में निरंतर सेवारत स्नेहांचल वेदना शमन केंद्र द्वारा नई पहल करते हुए प्रथम कैंसर ओपीडी डिप्टी सिग्नल स्थित दुबेलिया तेली समाज भवन में आरंभ की गई है। इसका उद्घाटन नगर सेविका सरिता कावरे, नगर सेवक अनिल गेंद्रे, डॉक्टर कुलवार एवं कला मंच के संयोजक नरेंद्र सतीजा द्वारा दीप प्रज्वलित कर संपन्न हुआ। अपने प्रास्ताविक में मिलिंद बड़गे ने स्नेहांचल की गतिविधियों की जानकारी देते हुए बताया कि हर शनिवार को दोपहर एक से पाँच बजे तक यह सेवाएं दी जाएगी और भविष्य में विस्तार किया जाएगा। अपने संबोधन में श्रीमती कावरे ने कहा कि स्नेहांचल की सेवाएं अनुकरणीय है एवं मानव सेवा को समर्पित है। कैंसर जैसी जानलेवा बीमारी हेतु इस क्षेत्र में ओपीडी शुरू करने का लाभ यहाँ के नागरिकों को मिलेगा। कार्यक्रम में संचालन सपना काले ने किया। आभार प्रदर्शन करते हुए अलका कोचे ने समाज के अध्यक्ष सीताराम सेलोकर एवं समस्त सहयोगियों के प्रति कृतज्ञता व्यक्त की। कार्यक्रम में भूतपूर्व उपमहापौर बहरीन बाई सोनबोईर, डॉक्टर विजय काले, आशा वर्कर्स एवं स्नेहांचल के स्वयं सेवकों की उपस्थिति रही। आज़ादी का अमृत महोत्सव के अंतर्गत दक्षिण मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र NAGPUR एवं भाषा व संस्कृति विभाग आंध्र प्रदेश द्वारा गांधी जयंती के उपलक्ष्य में दो एवं तीन अक्टूबर को दोपहर चार बजे ऑनलाइन बैले फेस्टिवल का आयोजन किया गया। इस दो दिवसीय कार्यक्रम का प्रसारण दक्षिण मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र NAGPUR के यूट्यूब पर लाइव किया गया। इस कार्यक्रम का अधिक से अधिक दर्शकों ने आनंद लिया। दो अक्टूबर को स्वाति सोमनाथ एवं सहकारी द्वारा राष्ट्रीय एकता पर आधारित साउंड ऑफ साइलेंस भारतीयम की प्रस्तुति मनमोहक प्रस्तुति दी गई। इसमें कुचिपुड़ी नृत्य शैली में नृत्य नाटिका प्रस्तुत हुई। प्रस्तुति में पंच महाभूतों की दृश्य सुंदरता, आकाश, वायु, जल, अग्नि और भूमि प्रतीकात्मक रूप से भारत के विभिन्न क्षेत्रों और राज्यों का प्रतिनिधित्व करते हैं। साथ ही इस नृत्य नाटिका में गांधी जी के जीवन और विचारों पर भी प्रकाश डाला गया। तीन अक्टूबर 2021 को दूसरी सिंधुजा राव एवं सहकारी द्वारा देशभक्ति पर आधारित नमो भारत माता की सुंदर प्रस्तुति दी गई। इस नृत्य नाटिका में विभिन्न प्रस्तुतियां हुई। इसमें स्वतंत्रता सेनानियों के संघर्ष को परिभाषित किया गया, जिन्होंने देश के लिए अपने बहुमूल्य जीवन सहित अपना सब कुछ बलिदान कर दिया।
विधायक कृष्णा खोपड़े के मार्गदर्शन में नगर सेविका व जोन सभापति श्रीमती मनीषा अतकरे के स्थानीय विकास निधि से जनता सोसाइटी साई मंदिर साई नगर में रोड डामरीकरण के कार्य का भूमि पूजन कर कार्य की शुरुआत की गई। इस अवसर पर प्रमुख रूप से उपस्थित विधायक कृष्णा खोपड़े, प्रमोद पेंडके, संजय अवचट, नगर सेवक राजकुमार साहू, बबलू आचार्य, श्रीमती संतोष लल्ला, नांदलाल बिसेन, शैलेश साहू, अरुण हरोडे, गीता साहू, सुनीता ठाकरे, उर्मिला बोंडे, विवेक ठवकर, पारेंद्र बोपचे, सुबोध मानवतकर, समीर सखरकर, तुषार राउत, सागर भिवगड़े, शंकर शुक्ला, चंदू घारपेंडे, हरिश्चंद्र मरोडे, दांडेकर, कोंगे, चिलमुलवार, शंकर बालकोते, ग्वालानी, लाड़ी, बर्डे आदि मान्यवर थे। संचालन एवं आभार प्रदर्शन नागपुरे गुरुजी ने किया। सत्तर के दशक में डिस्को गानों ने bollywood में धूम मचा दी थी। लेदर पैंट और थ्री पीस सूट पहने मिथुन चक्रवर्ती ने I am the disco dancer इस गीत के साथ वह एक डिस्को डांसर है ऐसी घोषणा ही की थी। ये गाने बाद में हर पार्टी में बजने लगे। ऐसे ही कुछ मशहूर डिस्को गानों की शाम 2 अक्टूबर को रंगीन हुई। सांझ इवेंट ने बेसा स्टूडियो से डिस्को गीतों का कार्यक्रम इट्स टाइम टू डिस्को का प्रसारण किया। कार्यक्रम की कल्पना और आयोजन अनुराधा पाटिल ने किया था और क्रिएटिव हेड मोहम्मद आजाद थे। Core committee member Ashfaq Sheikh, Anwar Sheikh, Dinesh Bawankar थे। योगेश परांजपे, सुशील गौरखेड़े, लतिका डाखोले, राजीव आर्य ने विभिन्न गीतों की प्रस्तुति दी। कार्यक्रम का संचालन बंटी अटारा ने किया। अशफाक ने डिस्को गाने ओ दिलबर जाने के साथ कार्यक्रम की शुरुआत की। अनुराधा ने जिमी जिमी आजा आजा, जब छाए मेरा जादू जैसे गानों पर परफॉर्म कर दर्शकों को मदहोश कर दिया। योगेश ने ये काली काली आंखें यह गीत एवं लतिका ने बचना ए हसीनों, हवा हवा ए हवा व दिनेश ने डम डम डिगा जैसे गीत प्रस्तुत किए। कार्यक्रम समापन योगेश ने किया। स्थानीय प्रभाग 20 मस्का सात NAGPUR स्थित चूना ओली को जाने वाली मार्ग में सीमेंट रोड के कार्य का भूमि पूजन किया गया। प्रभाग 20 के नगर सेवक रमेश पुणेकर के अथक प्रयासों से प्राप्त जिला नियोजन समिति के पालक मंत्री डॉक्टर नितिन राउत के फंड से प्राप्त तकरीबन उनतालीस लाख रुपए की लागत से इस सीमेंट रोड का निर्माण कार्य किया जा रहा है। सीमेंट रोड का भूमि पूजन महाराष्ट्र प्रदेश कांग्रेस कमेटी के सचिव कमलेश समर्थ के हाथों तथा महाराष्ट्र प्रदेश कांग्रेस कमेटी के सचिव अतुल कोटेचा की अध्यक्षता में किया गया। NAGPUR शहर जिला कांग्रेस कमेटी मध्य NAGPUR ब्लॉक अध्यक्ष मोतीराम मोहाड़ीकर, NAGPUR शहर कांग्रेस कमेटी के महासचिव महेश श्रीवास, मुरारी लाहोटी, पवन जैन, जिला कांग्रेस कमेटी के उपाध्यक्ष दिलीप गांधी, जिला कांग्रेस कमेटी के उपाध्यक्ष दिनेश पारेख, अक्षय डोरलिकल की प्रमुख उपस्थिति में जिला कांग्रेस पदाधिकारी रवि गौर, मध्य NAGPUR महिला कांग्रेस अध्यक्ष गीता जलगांवकर, समाजसेवी मुन्ना लखेते आदि प्रमुखता से उपस्थित थे। भूमि पूजन के बाद मिठाई का वितरण किया गया। इस अवसर पर बोलते हुए कांग्रेस के नेता अतुल कोटेचा ने कहा कि पिछले चार वर्षों से नगर सेवक रहते हुए रमेश पुणेकर ने अनेक ऐतिहासिक कार्यों से आम जनता का दिल जीता। पिछले साल जिला परिषद तथा पंचायत समिति में सत्ता स्थापन होने के बाद कलमेश्वर तहसील में भारी मात्रा में विकास कार्य हो रहे हैं। कोरोना काल में भी जिला परिषद, पंचायत समिति तथा ग्राम पंचायत के कांग्रेस पदाधिकारियों ने भारी मात्रा में विकास कार्य करने की पूरी कोशिश की है। उनके विकास कार्यों को देखते हुए ही आप महाविकास आघाड़ी के श्रावण भिंगारे को मतदान करें तथा भारी बहुमत से विजयी बनाए, ऐसा आह्वान खेल मंत्री सुनील केदार ने कलमेश्वर में किया। जिला परिषद तथा पंचायत समिति के 5 अक्टूबर को होने वाले चुनाव के लिए मंत्री सुनील केदार ने कलमेश्वर तहसील का चुनावी दौरा किया। इस दरमियान उन्होंने कोहली, सुसुंदरी, पारडी देशमुख, मसेपठार, खापरी, मोहगांव, चाकडोह, खैरी आदि गांव का दौरा किया। इस दरमियान कोहली क्षेत्र से उम्मीदवार श्रावण भिंगारे के प्रचार हेतु विविध गांव को भेंट दी तथा नागरिकों से संवाद साधा। उन्होंने कोहली गांव में प्रचार सभा के दौरान कहा कि श्रावण भिंगारे ने पंचायत समिति सभापति के नाते पिछले साल अनेक विकास कार्यों के लिए शासन दरबार में विनती की है और मंजूरी दिलाने में भी उनको यश प्राप्त हुआ है। उनका स्वभाव मिलनसार है। NAGPUR जिला कांग्रेस ओबीसी सेल के अध्यक्ष रामकुमार गुप्ता की ओर से शिवनकर नगर वाठोड़ा में आयोजित शिविर में श्रावण बाल योजना, विधवा, अपंग, आजार, घटस्फोट जैसे लाभार्थी से संजय गांधी निराधार अनुदान योजना समिति पूर्व NAGPUR विधानसभा के अध्यक्ष शेख अयाज रूबरू हुए। तुरंत निराकरण कर शिविर में ही नए लाभार्थी के फॉर्म भरे गए तथा मनीषा विलास सादमवार विधवा लाभार्थी को मंजूरी का पत्र दिया। कार्यक्रम में शेख अयाज संजय गांधी निराधार अनुदान योजना समिति पूर्व NAGPUR विधानसभा, रामकुमार गुप्ता अध्यक्ष NAGPUR जिला कांग्रेस ओबीसी सेल, निसार भाई, रवि यादव, अनिल, निजाम भाई, तंत्र पालेजी, वाजिब भाई, शेख बाजी, मंगलाताई, वनीता ताई आदि उपस्थित थे। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी और पूर्व प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री की जयंती पर महापौर दयाशंकर तिवारी ने NAGPUR महानगर पालिका के पन्नालाल देवड़िया हिंदी माध्यमिक विद्यालय के छात्रों को ई टैबलेट वितरित किए। इस अवसर पर गांधीबाग जोन की अध्यक्षा श्रद्धा पाठक, नगर सेविका सरला नायक, शिक्षा अधिकारी प्रीति मिश्री कोटकर, विद्यालय के पूर्व प्रधानाध्यापक कोरमकर, विद्यालय निरीक्षक खोबरागड़े आदि मान्यवर उपस्थित थे। कार्यक्रम के दौरान गणमान्य व्यक्तियों ने 10वीं कक्षा के छात्रों को टैब वितरित किया। महापौर ने छात्रों से टेक्नोलॉजी का सदुपयोग कर शिक्षा प्राप्त करने का आह्वान किया। स्कूल के प्रधानाध्यापक मोहन करणकर ने परिचयात्मक भाषण दिया। कार्यक्रम का संचालन शिक्षिका पोहरे ने किया।
अशोक शिंदे ने धन्यवाद ज्ञापित किया। वसूले, टेकाम, कावले, शिरभाते, गौर, नुसरत आदि शिक्षक शिक्षिकाओं का कार्यक्रम के सफल आयोजन में विशेष योगदान रहा। कन्हान स्थित गांधी चौक में राष्ट्रपिता महात्मा गांधी एवं जय जवान जय किसान का नारा देने वाले पूर्व प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री जी की जयंती पर श्रद्धा सुमन अर्पित किए गए। इस अवसर पर नवोदय जनोत्थान संगठन के अध्यक्ष प्रवीण गोडे, नीलेश गाढ़वे, केतन भिवगड़े ने उनकी प्रतिमा पर माल्यार्पण कर कार्यक्रम की शुरुआत की गई। संगठन के सचिव प्रदीप बावने, सदस्य अखिलेश मेश्राम ने महात्मा गांधी व लाल बहादुर शास्त्री के जीवनी पर प्रकाश डाला। इस अवसर पर उपस्थित संगठन के पदाधिकारियों ने महात्मा गांधी व लाल बहादुर शास्त्री की प्रतिमा पर श्रद्धा सुमन अर्पित कर विनम्र अभिवादन कर जयंती मनाई। नवोदय जनोत्थान संगठन के सदस्य मनीष शंभरकर, प्रकाश कुर्वे, सोनू खोबरागड़े, मुकेश गंगराज, सोनू मसराम, संदीप गजबिये उपस्थित थे। देवता लाइफ फाउंडेशन द्वारा संचालित वंदे मातरम रक्तदान महायज्ञ अमृत भवन सीताबर्डी NAGPUR के सीपी एंड बेरार महाविद्यालय के पूर्व विद्यार्थी संगठन के आह्वान पर राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जयंती तथा भारत रत्न लाल बहादुर शास्त्री इनके जयंती का औचित्य साधते हुए प्राचार्य डॉक्टर मिलिंद बारहाते सर के मार्गदर्शन में सीपी एंड बेरार महाविद्यालय के एनसीपी कैंडिडेट्स ने रक्तदान किया। एनसीपी कैंडिडेट्स को प्रोत्साहित करने हेतु खुद प्राचार्य डॉक्टर मिलिंद बारहाते सर तथा एनसीपी अधिकारी लेफ्टिनेंट चेतन हिंगनेकर ने रक्तदान करते हुए कार्यक्रम की शुरुआत की। उनके प्रेरणादायी कार्य के लिए देवता लाइफ फाउंडेशन के प्रताप हिरानी सर द्वारा देवदूत स्मृति चिन्ह देकर उन्हें सम्मानित किया गया। कार्यक्रम को यशस्वी करने के लिए महाविद्यालय के प्राचार्य डॉक्टर मिलिंद बारहाते, एनसीसी अधिकारी lieutenant Chetan Hingnekar, CP and Berar महाविद्यालय के पूर्व विद्यार्थी संगठन के पदाधिकारी उपाध्यक्ष नीलिमा बावने, सदस्य अनिल देव, सचिव professor Vivek Aloni, professor Bharat Kale, NCC junior and officer Amir Sheikh तथा उनकी टीम का सहकार्य प्राप्त हुआ। आज़ादी का अमृत महोत्सव इस विशेष उपक्रम के अंतर्गत राष्ट्रीय व्याघ्र संवर्धन प्राधिकरण नई दिल्ली द्वारा आयोजित India for tigers rally on wheel का जोरदार स्वागत रामटेक के श्री नरेंद्र तिड़के महाविद्यालय में किया गया। वन परिक्षेत्र अधिकारी रामटेक, नगर परिषद रामटेक एवं श्री नरेंद्र तिड़के कॉलेज रामटेक द्वारा कार्यक्रम का आयोजन संयुक्त रूप से किया गया। सर्वप्रथम नागजीरा नवेगांव बांध से India for tigers rally on wheels का वन विभाग द्वारा सलामी के साथ स्वागत किया गया। इस अवसर पर गूगल डो, भंडार बोडी, आमगांव, शीतलवाड़ी की महिला स्वयं सहायता गटों ने वन उत्पादों से निर्मित वनामृत ब्रांड प्रस्तुत किया।
काला चावल, मोहफुल शरबत, केचुआ खाद, शहद आदि उत्पाद प्रदर्शनी का उद्घाटन ताड़ोबा अंधारी बाग परियोजना के शतानिक भागवत सहित अन्य गणमान्य व्यक्तियों की उपस्थिति में किया। साथ ही इस उत्पाद की बिक्री भी की गई। मुख्य कार्यक्रम का आयोजन श्री नरेंद्र तिड़के कॉलेज के हॉल में आयोजित किया गया था। कार्यक्रम की शुरुआत महात्मा गांधी की प्रतिमा पर माल्यार्पण और दीप प्रज्वलित कर की गई। कार्यक्रम की अध्यक्षता प्राचार्य डॉक्टर संगीता टक्का मोरे ने की। इस दौरान रामानुजन इंद्रावती टाइगर रिजर्व छत्तीसगढ़ के एस एस अग्रवाल, प्रहलाद यादव, सहायक निदेशक अमरकंटक बाग परियोजना आदि उपस्थित थे। सहकार क्षेत्र की बहुत महत्वपूर्ण रहने वाली कृषि उत्पन्न बाजार समिति के 18 संचालक पदों के लिए मतदान रविवार को नप स्कूल क्रमांक पाँच में शांतिपूर्ण तरीके से संपन्न हुआ। सुबह साढ़े सात बजे मतदान प्रारंभ किया गया। मतदान प्रारंभ होते ही मतदान केंद्रों पर मतदाताओं की भीड़ देखने को मिली तो सत्ताधारी व विरोधक इस समय भी मतदाताओं को किस प्रकार अपनी ओर करें, इसके लिए प्रयास करते दिखाई दिए। इस बाजार समिति चुनाव में शाम पाँच बजे तक कुल मतदान पंचानवे प्रतिशत मतदाताओं ने मतदान किया। मतदान खत्म होते ही अठारह संचालकों का भाग्य अभी मतदान पेटी में बंद हुआ। मतगणना के बाद किसके नाम का गुलाल छलकेगा, यह स्पष्ट होगा। सहकार क्षेत्र के नागरिकों की दिलचस्पी मतगणना पर लगी है। इस बाजार समिति चुनाव में गांव स्तर पर राजकीय क्षेत्र के राजनीतिक संलग्नित सदस्य मतदान करने से कौन चुनकर आएगा ये बताना मुश्किल है, जिससे विजय का गुलाल सत्ताधारी महाआघाड़ी किसान विकास पैनल के उम्मीदवार की या भाजपा के किसान उत्कर्ष सहकार पैनल अपने अंगों पर गुलाल उड़ाकर विजय उत्सव बनाते हैं, यह मतगणना के बाद ही पता चलेगा। राजकीय दृष्टिकोण से यह चुनाव अतिशय महत्वपूर्ण रहने वाली है।
तो NAGPUR HULCHUL में आज के लिए इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB NEWS। नमस्कार।